स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों, अगर आप एक बार सैंतालीस हज़ार रुपये का निवेश करते हैं और यहाँ पर आपको रिटर्न मिलता है एनुअली 23 परसेंट का, तो दोस्तों आप इस पैसे से एक साथ दो करोड़ चौंतीस लाख एक हज़ार नौ सौ चार रुपये का Fund बना सकते हैं। जबकि अगर आप किसी बैंक एफडी में सैंतालीस हज़ार रुपये एक साथ निवेश करते हैं लॉन्ग टाइम के लिए, तब भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा दो लाख रुपये तक ही मिल सकते हैं, क्योंकि बैंक एफडी की ब्याज दर बहुत ज़्यादा कम है। इसी तरह बहुत सारे लोग एलआईसी की स्कीमों की तरफ भी रुख करते हैं, लेकिन दोस्तों वहाँ पर भी आपको सालों के आधार पर प्रीमियम देना होता है, लेकिन उसके बाद भी आपको कोई ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हो पाता है, क्योंकि निवेश करते टाइम आपको एक बात ज़रूर ध्यान रखनी होती है, वो है इन्फ्लेशन रेट यानी महंगाई दर। अगर आप अपने निवेश पर महंगाई को बीट करके अच्छा रिटर्न हासिल कर सकते हैं, तभी आप भविष्य में एक बड़ा Fund बना सकते हैं, क्योंकि दोस्तों महंगाई इस वक्त करीब साढ़े छः परसेंट के हिसाब से बढ़ रही है। और बैंक एफडी की बात करें या फिर एलआईसी की स्कीमों की, तो वहाँ पर भी आपको जो रिटर्न है वो ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े छः फीसदी तक ही मिलता है। तो लॉन्ग टाइम के लिए अगर आप निवेश करने का plan बना रहे हैं तो बैंक एफडी हो चाहे से एलआईसी, यहाँ पर आपको ज़्यादा फ़ायदा नहीं हो सकता है। इसलिए आपको हमेशा एक ऐसे निवेश ऑप्शन की तलाश में रहना चाहिए जहां पर आप निवेश करके महंगाई को भी बीट कर सकें और अपने लिए एक बड़ा Fund बना सकें। अब दोस्तों ऐसा ऑप्शन आपको मिलता है Mutual Funds स्कीमों का। ऐसा इसलिए है क्योंकि यहाँ पर आपका जो पैसा है वो स्टॉक मार्केट के अंदर निवेश किया जाता है। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर आप डायरेक्ट स्टॉक मार्केट के अंदर निवेश करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों रिस्क ज़्यादा होता है, जबकि अगर आप Mutual Funds स्कीमों के थ्रू स्टॉक मार्केट के अंदर निवेश करते हैं तो यहाँ पर आपको जो प्रॉफिट है वो काफ़ी अच्छा हो जाता है। इसलिए आपको हमेशा निवेश करते टाइम Mutual Funds स्कीमों की तरफ रुख करना चाहिए। और यहाँ पर बहुत सारी scheme ऐसी हैं जिन्होंने लॉन्ग टाइम में काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है। यहाँ पर आपका पैसा सबसे अच्छी बात कि कंपाउंड इंटरेस्ट रेट के हिसाब से बढ़ता है और लॉन्ग टाइम में कंपाउंड इंटरेस्ट रेट के हिसाब से आपका पैसा कई गुना तक हो जाता है। आज हम जो Fund लेकर आए हैं वो भी एक Mutual Funds है और यहाँ पर दोस्तों इसके अंदर आपको सिर्फ सैंतालीस हज़ार रुपये का एक बार निवेश करना है और कंपाउंड इंटरेस्ट रेट के साथ ये पैसा करीब दो करोड़ चौंतीस लाख रुपए हो जाएगा। इसे हम कैलकुलेट करके भी समझेंगे, लेकिन सबसे पहले हम scheme के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि दोस्तों रिटर्न सबसे इंपॉर्टेंट होता है और इस Fund का जो रिटर्न है लगातार 10 साल से वो है 24.84%, यानी आपके जो पैसे हैं वो एनुअली 24.84% रिटर्न के हिसाब से बढ़े हैं। जबकि अगर हम सिर्फ पिछले 5 साल की बात करें तब भी इस Fund ने 14.69% का annual Return दिया है और अगर सिर्फ 3 साल की बात करें तो रिटर्न शानदार 34.99% यानी करीब 35% है। जबकि पिछले 6 महीने की बात करें तब भी इस Fund ने शानदार तौर पर 17.12% का रिटर्न दिया है।
दोस्तों, ये Mutual Funds की scheme है और scheme का नाम है Nippon India small cap fund direct plan growth. दोस्तों, स्मॉल कैप Fund का मतलब कि यहाँ पर जो भी पैसा है Fund का, वो सारा का सारा स्मॉल कैप कैटेगरी के जो शेयर्स हैं बेहतरीन क्वालिटी के, उनके अंदर निवेश किया गया है। यही वजह है कि इस Fund ने जो रिटर्न है वो काफ़ी अच्छा दिया है, क्योंकि दोस्तों अगर आप अपने पैसे पर रिस्क लेकर और स्मॉल कैप कैटेगरी के Mutual Funds में डालते हैं तो यहाँ पर आपको जो प्रॉफिट है वो काफ़ी अच्छा हो जाता है। अगर हम बात करें डेट Fund के या फिर लार्ज Fund के मुकाबले, तो दोस्तों स्मॉल कैप Fund के अंदर रिटर्न काफ़ी अट्रैक्टिव आपको मिल जाता है। अगर हम बात करें कि यहाँ पर आपको कैसे निवेश करना है, तो Mutual Funds scheme के अंदर भी आप LUMPSUM बैंक एफडी की तरह पैसे निवेश करके अपने लिए एक बड़ा Fund बना सकते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पर scheme के एनएवी की, यानी कि नेट एसेट वैल्यू की, तो यह है वन हंड्रेड वन रुपीज़, यानी कि एक सौ एक रुपये। दोस्तों, जो पैसे आप निवेश करेंगे इस Fund के अंदर LUMPSUM और जो भी उस वक्त एनएवी का प्राइस होगा उसके हिसाब से आपको यूनिट अलॉट की जाएंगी। scheme की अगर Fund साइज की बात करें तो ये भी बढ़िया है, तेईस हज़ार सात सौ पैंसठ करोड़ रुपए, यानी इतने पैसे लोगों ने इस Fund के अंदर निवेश किए हुए हैं। रेटिंग scheme की काफ़ी बढ़िया है फोर, और मिनिमम अगर आप एसआईपी हर महीने पैसे निवेश करना चाहते हैं तो सौ रुपये से भी निवेश स्टार्ट कर सकते हैं और LUMPSUM पाँच हज़ार रुपये। दोस्तों, अगर हम होल्डिंग एनालिस्ट की बात करें तो यहाँ पर 96.6% पैसा इक्विटी के अंदर यूज़ किया गया है, थ्री परसेंट पैसा कैश में। दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पर इक्विटी सेक्टर लोकेशन की, तो अदर सेक्टर के अंदर जो शेयर्स हैं स्मॉल कैप कैटेगरी के, वहाँ पर 21.9% पैसा यूज़ किया गया है। टोटल इन्वेस्टमेंट यानी करीब बाईस हज़ार नौ सौ चौंसठ करोड़ रुपए का। अगर हम बात करें फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर तो यहाँ पर 13.6, कंज्यूमर सेक्टर के अंदर 8.7, टेक्नोलॉजी में 7.2, ऑटोमोबाइल्स के अंदर 6.5, कैपिटल गुड्स में 15.9, केमिकल सेक्टर के अंदर 11.8, कंस्ट्रक्शन के अंदर 7.5 और सर्विसेज सेक्टर के अंदर जो शेयर्स हैं वहाँ भी 6.5% पैसा यूज़ किया गया है। अगर हम दोस्तों टॉप होल्डिंग की बात करें तो यहाँ पर टोटल 149 स्टॉक्स हैं स्मॉल कैप कैटेगरी के। टॉप होल्डिंग में tube investment, HDFC bank, bank of Baroda, KPIT technology, fine organic, इस तरह के टोटल स्टॉक्स हैं जहां पर पैसा निवेश किया गया है। दोस्तों, अगर एक्सपेंस रेशियो की बात करें यानी इस Mutual Funds के खर्चे की, तो यह है 0.86% का। एग्जिट लोड इसका 1% है अगर आप एक महीने से पहले पैसा निकालते हैं तब। टैक्स की बात करें तो आपको 15% टैक्स देना होता है अगर आप एक साल से पहले पैसा निकालते हैं, लेकिन अगर आप एक साल के बाद पैसा निकालते हैं तो आपको एल टी सी जी का चार्ज देना होता है 10% अगर आपको प्रॉफिट हुआ है एक लाख रुपए एक साल के अंदर तब। अगर हम दोस्तों बात करें यहाँ पर Fund मैनेजमेंट टीम की, तो इस Fund को समीर रिच 2017 से और अक्षय शर्मा 2022 से मैनेज कर रहे हैं। अगर हम दोस्तों बात करें Nippon India mutual fund house की, तो रैंक इंडिया में 6 नंबर पर है। कंपनी 30 जून उन्नीस सौ पचानवे में स्टार्ट हुई थी और अगर हम ए यू एम की बात करें तो लोगों ने करीब दो लाख सतहत्तर हज़ार नौ सौ पंद्रह करोड़ रुपए Nippon India mutual fund house के साथ अलग-अलग स्कीमों के अंदर निवेश किए हुए हैं। तो दोस्तों इस Fund के अंदर अगर आप LUMPSUM सैंतालीस हज़ार रुपये का निवेश करते हैं और रिटर्न हमने एक्सपेक्ट किया है 23% का, जबकि इस Fund का जो रिटर्न है वो काफ़ी अट्रैक्टिव 24% है। दोस्तों, इस पैसे को इस Fund के अंदर अगर आप पाँच साल के लिए निवेश करते हैं तो सैंतालीस हज़ार रुपये पर आपको एस्टिमेट रिटर्न पिचासी हज़ार तीन सौ उन्नीस रुपये का मिलेगा, यानी आपके सैंतालीस हज़ार रुपये बढ़कर पाँच साल के अंदर दोस्तों हो जाएंगे एक लाख बत्तीस हज़ार तीन सौ उन्नीस रुपये। अगर आप यहाँ पर इस Fund के अंदर इस पैसे को 10 साल तक निवेश करते रखते हैं तो आपके सैंतालीस हज़ार रुपये पर आपको तीन लाख पच्चीस हज़ार पाँच सौ उन्नीस रुपये का रिटर्न मिल जाएगा, यानी आपके सैंतालीस हज़ार रुपये बढ़कर 10 साल में हो जाएंगे तीन लाख बहत्तर हज़ार पाँच सौ उन्नीस रुपये। इसी तरह दोस्तों, अगर आप अगले पाँच साल यानी पंद्रह साल तक इस पैसे को निवेश करके रखते हैं तो इस सैंतालीस हज़ार रुपये पर आपको जो एस्टिमेट रिटर्न मिलेगा वो करीब दस लाख एक हज़ार सात सौ छप्पन रुपये का होगा। यानी कि आपके खाते में अगर आप पंद्रह साल के बाद पैसा निकालते हैं तो करीब दस लाख अड़तालीस हज़ार सात सौ छप्पन रुपये आपको मिल जाएंगे। लेकिन यहाँ से ये Fund अगर रिटर्न ज़्यादा देता है तो इससे भी ज़्यादा आपको ये पैसा मिल सकता है। इसी तरह यहाँ से कंपाउंड इफेक्ट का फ़ायदा आपको एक अच्छे से देखने के लिए मिलेगा। अगले हम पाँच साल यानी बीस साल की बात करें तो दोस्तों बीस साल के अंदर आपको एस्टिमेट रिटर्न कितना मिलेगा, उनतीस लाख पाँच हज़ार पाँच सौ उनहत्तर रुपये का, यानी टोटल आपके पास उनतीस लाख बावन हज़ार पाँच सौ उनहत्तर रुपये होंगे बीस साल में। जबकि दोस्तों अगले पाँच साल यानी पच्चीस साल की अगर हम बात करें तो इस पीरियड में आपका पैसा डबल से भी ज़्यादा हो जाएगा, यानी यहाँ पर बयासी लाख पैंसठ हज़ार तीन सौ पिचासी रुपये का आपको रिटर्न मिल जाएगा और आपके सैंतालीस हज़ार रुपये बढ़कर पच्चीस साल में हो जाएंगे तिरासी लाख बारह हज़ार दो सौ पचासी रुपये। जबकि दोस्तों अगर अगले पाँच साल यानी तीस साल तक इस पैसे को आप और निवेश करके रखते हैं तो इस पीरियड में आपका जो पैसा है वो कंपाउंड इफेक्ट के साथ दो करोड़ तैंतीस लाख चौवन हज़ार नौ सौ चौसठ रुपये का रिटर्न आपको मिल जाएगा, यानी आपके पास टोटल दो करोड़ चौंतीस लाख एक हज़ार नौ सौ चार रुपये होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर इस Fund के अंदर आप ज़्यादा नहीं मात्र सैंतालीस हज़ार रुपये निवेश भी करते हैं और लॉन्ग टाइम के लिए, और आपकी उम्र इस वक्त कम है, तब भी इस Fund से आप एक बड़ा Fund आराम से तैयार कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।